नमस्कार दोस्तों, Electrician Education चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम सभी को पता हो गया है कि यूपीपीसीएल के टेक्नीशियन का एग्जाम बस स्टार्ट ही होने वाला है। तो मित्रों, हम सभी को इस एग्जाम को देने से पहले कुछ महत्वपूर्ण बातों को जान लेना और समझ लेना बहुत ही जरूरी है। इस वीडियो में हम यूपीपीसीएल के टेक्नीशियन एग्जाम के महत्वपूर्ण बिंदुओं पे बात करने वाले हैं, जैसे इस एग्जाम में क्या सिलेबस है, इस एग्जाम में माइनस मार्किंग किस प्रकार से होगा, एग्जाम में किन प्रश्नों को करना है, किन प्रश्नों को छोड़ देना है, पिछले कई वर्षों का कट ऑफ कितना गया था, एग्जाम के बाद की प्रक्रिया क्या होगी, ये सब कुछ जानेंगे इस छोटे से वीडियो में। इस वीडियो में दी गई जानकारी आपके लिए रामबाण साबित होने वाली है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि इस पद का क्या नाम है। तो इस पद का नाम है टेक्नीशियन। यूपीपीसीएल में जो वैकेंसी आई है उसका नाम है टेक्नीशियन की, और इसकी टोटल सीट 608 है, जिसमें जनरल कैटेगरी के लिए 245 सीट, ओबीसी के लिए एक सीट, एससी के लिए 127 सीट और एसटी के लिए 12 सीट रिजर्व है। यहाँ पर आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए 60 सीट निर्धारित की गई है। मित्रों, यह पेपर 3 घंटे का होने वाला है और इस 3 घंटे के पेपर में आपसे टोटल 250 प्रश्न पूछे जाएंगे। इन 250 प्रश्नों को दो टुकड़ों में बांटा गया है। पहले में कंप्यूटर के 50 प्रश्न होंगे और ये 50 प्रश्न के प्रत्येक सही प्रश्न के आपको एक अंक मिलेंगे और प्रत्येक गलत उत्तर के आपको 0.5 अंक काट लिए जाएंगे। दोस्तों, आपसे जो कंप्यूटर के प्रश्न पूछे जाएंगे उन कंप्यूटर के प्रश्नों का लेवल ट्रिपल सी स्तर का होगा। अर्थात जब आपने ट्रिपल सी का एग्जाम दिया होगा कभी, तो जैसे प्रश्न आपसे पूछे गए होंगे, छोटे-छोटे प्रश्न कंप्यूटर के, वैसे ही प्रश्न आपसे इस एग्जाम अर्थात UPPCL Technician के एग्जाम में भी पूछे जाएंगे। दोस्तों, यहां पर सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इस कंप्यूटर की परीक्षा में आपको टोटल 20 अंक प्राप्त करना अनिवार्य है। यदि आप 20 अंक से कम नंबर पाते हैं तो उस स्थिति में आप बाकी के पेपर में कितना भी अच्छा प्रदर्शन करें, आप फेल करार कर दिए जाएंगे। और यदि आप पचासों प्रश्नों में से पचासों प्रश्न के सही उत्तर दे देंगे तो भी कोई फायदा नहीं होने वाला है, अर्थात इसका अंक आपके मेरिट लिस्ट में नहीं जुड़ने वाला है। अतः आपको करना क्या होगा, एक स्मार्ट तरीका क्या होगा, तो आपको इन 50 प्रश्नों में से केवल 22 या 25 सही प्रश्नों को हल करके आगे बढ़ जाना है, क्योंकि परीक्षा में आपको समय का भी विशेष ध्यान देना होगा, आपको समय भी बचाना होगा। अब मैं बता देता हूं कि इसके अगले भाग में क्या पूछा जाएगा। तो इसके अगले भाग में आपको टोटल 200 प्रश्न पूछे जाएंगे, जिसमें आपसे 20 क्वेश्चन सामान्य अध्ययन एवं तार्किक ज्ञान अर्थात जीके तथा रीजनिंग के प्रश्न पूछे जाएंगे, जिसमें सबसे ज्यादा रीजनिंग के प्रश्न पूछे जाते हैं। 15 क्वेश्चन हिंदी के पूछे जाएंगे, 15 क्वेश्चन इंग्लिश के पूछे जाएंगे और 150 क्वेश्चन इलेक्ट्रीशियन ट्रेड के पूछे जाएंगे। मित्रों, यहाँ पर इनके जो 200 क्वेश्चन भी हैं ये भी माइनस मार्किंग के होंगे, अतः सभी प्रश्नों को आपको ध्यान से करना होगा, माइनस मार्किंग में नहीं जाना है, केवल सही प्रश्नों को ही चयन करना है। इस पेपर में भी सही प्रश्नों के, प्रत्येक सही प्रश्नों के आपको एक अंक मिलेंगे और प्रत्येक गलत उत्तर के आपको 0.25 अंक काट लिए जाएंगे। दोस्तों, UPPCL Technician एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए आपको कम से कम 67 अंक तो प्राप्त करना अनिवार्य है, लेकिन इसके बाद भी आपको मेरिट लिस्ट में आने के लिए ज्यादा से ज्यादा सही उत्तर का चयन करना होगा। मैं यहाँ पे आपको पिछले वर्षों के, पिछले कुछ वर्षों के कट ऑफ आपको दिखा देता हूं। मित्रों, हम यहाँ पे 2014, 2015, 2016 और 2018 के फाइनल कट ऑफ के बारे में जानने से पहले आपको एक बहुत महत्वपूर्ण बात बताना चाहता हूं। यहाँ पर मैं और मेरी पूरी टीम ने मिलकर आपके लिए एक ई बुक तैयार किया है। इस ई बुक में आपको 6000 से अधिक प्रश्नों का कलेक्शन मिल जाएगा और ये सभी प्रश्न आपसे पिछले एग्जामों में पूछे जा चुके हैं, अर्थात ये सभी प्रश्न ऑफिशियल पेपर से लिए गए हैं। इस पेपर में आपको इलेक्ट्रीशियन ट्रेड के 3750 क्वेश्चन, कंप्यूटर के 1250 क्वेश्चन, रीजनिंग के 500 क्वेश्चन, हिंदी तथा इंग्लिश के 375 375 प्रश्न मिल जाएंगे। आप इस ई बुक को मात्र एक बार पूरा पढ़ लेंगे तो आप अपने आप को इस एग्जाम के लिए तैयार पाएंगे, अर्थात आपका कॉन्फिडेंस लेवल इस एग्जाम के लिए बढ़ जाएगा। इस ई बुक को डाउनलोड करने के लिए आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चले जाना है, वहां पे आपको एक लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करेंगे तो आपको एक पेज ओपन हो जाएगा। वहां पे कुछ आसान सा स्टेप है, उसको फॉलो करके आप इजीली इस ई बुक को डाउनलोड कर सकते हैं। मित्रों, इस ई बुक की कीमत मात्र 100 रुपए निर्धारित की गई है। चलिए हम बात कर लेते हैं इस एग्जाम के फाइनल कट ऑफ की। तो यहाँ पे जनरल के लिए 2014 में फाइनल कट ऑफ 135, 2015 में 115.75, 2016 में 131.92, 2018 में 128.085 इसकी फाइनल मेरिट गई थी। और यहाँ पर ओबीसी के लिए 2014 में 124, 2015 में 108, 2016 में 120.58, 2018 में 105.051 इसकी फाइनल मेरिट गई थी। और यहाँ पर एससी कैंडिडेट के लिए 2014 में 112, 2015 में पंचानवे दशमलव दो पाँच, दो हज़ार सोलह में एक सौ दो दशमलव आठ तीन, दो हज़ार अठारह में सड़सठ दशमलव जीरो नौ सात इसकी फाइनल मेरिट गई थी। और एसटी कैंडिडेट के लिए 2014 में अस्सी दशमलव छह सात, दो हज़ार में तिरसठ दशमलव सात पाँच, दो हज़ार सोलह में चौरासी दशमलव चार दो और 2018 में बहत्तर इसकी फाइनल मेरिट गई थी। मित्रों, आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी कैसी लगी आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं और हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल Electrician Education को सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन दबाकर उसे ऑल पर कर दें और इस वीडियो को लाइक कर दें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।